Hello friends, good morning everybody. मैं Sunil Sharma, your English teacher, your heartily welcome in Vivekanand online classes. Vivekanand के ऑनलाइन क्लासेस में आप सबका हार्दिक अभिनंदन है। दोस्तों दे अपन कल तक के ऑडियो लेक्चर में आपकी टेक्स्ट बुक्स को क्लियर कर रहे थे। आपकी टेक्स्ट बुक कल तक के ऑडियो लेक्चर में कंप्लीट हो चुकी है। Now I am starting your writing skills. अब मैं आपको आपकी राइटिंग स्किल्स पे ला रहा हूँ जो 25 नंबर की है। 25 मार्क्स, बहुत अधिक मार्क्स होते हैं 100 नंबर में से। सो क्या पेपर तो आपका 80 नंबर का ही आना है, 20 नंबर का तो आपका सेशनल है, सत्रांक है। अब बात इसमें अपन करें, सबसे पहले फर्स्ट ऑफ मैं आपको बताना चाहूँगा हल्का सा कि शुरू के छः क्वेश्चन आपके 40 नंबर के हैं। पहला क्वेश्चन आपका 9 नंबर का ये पैसेज आएगा, जिनको अभी मैं थोड़ा सा रुक के पढ़ाऊँगा दोस्तों। दूसरा क्वेश्चन भी पैसेज का ही है, जो पहला पैसेज है थोड़ा बड़ा है, 400 से 500 शब्दों का है। अब दूसरा पैसेज आपका जो है 300 से 400 शब्दों का है, इसमें नोट्स बनेंगे, 6 नंबर का है। तो जो शुरू में रीडिंग वाला पार्ट है दोस्तों, ये 15 नंबर का है, क्योंकि 9 नंबर का एक पैसेज, 6 नंबर का एक पैसेज, यानी इसमें रीडिंग में बच्चे से जाना जाता है कि बच्चा कितना अच्छा पैसेज को रीड कर लेता है और उसका कितना अच्छा प्रत्युत्तर दे पाता है, समझ के उसके नीचे दिए हुए क्वेश्चन आंसरों को। फिर आपका बी पार्ट चालू होता है दोस्तों, राइटिंग स्किल। एक किसी भी एग्जाम में बच्चे के चार स्किल्स को, चार कौशल्स को जाना जाता है, रीडिंग, राइटिंग, ग्रामर और आपकी टेक्स्ट बुक, क्वेश्चन आंसर जो होते हैं। राइटिंग स्किल जो आपका 25 नंबर का है, इसमें चार क्वेश्चन बनते हैं आपके। पहला है शॉर्ट कंपोजिशन, 50 शब्दों का है ये मात्र, पर इस 50 शब्दों में आप देख रहे हो कि आपको पांच चीज़ें सीखनी पड़ेगी, पांच में से कोई सी भी दो आ जाएगी। नोटिस भी तैयार करना पड़ेगा, इनविटेशन भी और एडवर्टाइजमेंट भी और पोस्टर और आर्ग्यूमेंट भी। हो सकता है इन पांचों में से नोटिस और इनविटेशन आ जाए। मैंने जिस क्रम में इनको लिखा है उसी इनकी इंपॉर्टेंस के क्रम में लिखा है कि मोस्ट के हिसाब से। नोटिस और एडवर्टाइजमेंट भी आ सकता है, आर्ग्यूमेंट और इनविटेशन भी आ सकता है, एक के अथवा में एक, पांच में से कोई से भी दो आएंगे, आपको एक करना है, ये 50 शब्दों का है। फिर है रिपोर्ट, ये सबसे काम की चीज़ है और इसको आज मैं पढ़ा रहा हूँ आपको। ये 100 शब्दों की है, आप देख रहे हो, और 7 नंबर की है। ये रिपोर्ट सबसे काम की मैंने क्यों बताई, क्योंकि रिपोर्ट क्या तो हमें रिपोर्ट ही आएगी, बाकी तो आपको जैसे शॉर्ट कंपोजिशन में 4 नंबर के लिए 5 टॉपिक सीखने पड़ रहे हैं दोस्तों। पांचवा क्वेश्चन जो आपका होगा लेटर का होगा, ये 100 शब्दों का ही होगा और इसमें 4 लेटरों में से कोई से भी दो आ जाएंगे। बिजनेस लेटर है, ऑफिशियल लेटर है, एडिटर लेटर है, एन एप्लीकेशन फॉर जॉब।
इनको भी मैंने इंपॉर्टेंस की दृष्टि से लिखा है, बिजनेस और ऑफिशियल लेटर ज़्यादा आता है और बिजनेस और एडिटर भी आ सकता है, कोई से भी दो में से एक करो। छठा क्वेश्चन जो आपका होगा आपके प्रश्न पत्र में टू कंपोजिशन, इसमें एक आर्टिकल आएगा, लेख लिखाएंगे किसी पे, importance of trees, importance of books, importance of computer, किसी पे भी, और एक स्पीच, एक भाषण आपसे लिखवाया जाएगा। एक क्या तो हमें एक आएगा, दोनों में से कोई सा भी कर सकते हो। दोस्तों अब अपन आज आपका जो चौथे नंबर का प्रश्न पत्र में, प्रश्न पत्र में जो रिपोर्ट का प्रश्न पूछा जाता है उस पर डिस्कस करेंगे। आपके रिपोर्ट का हिंदी वर्जन है प्रतिवेदन। सात नंबर का एक क्वेश्चन होगा, सौ शब्दों का होगा। आपके दो, ऐसे तो रिपोर्ट कई प्रकार की होती है, पर आपके मोस्टली दो तरीके की रिपोर्ट है। ऑन एन इवेंट, कोई भी आपने फंक्शन वंक्शन किया तो उसका वर्णन करो, या फैक्चुअल डिस्क्रिप्शन यानी कि वास्तविक वर्णन करवा सकता है सौ शब्दों में। अब रिपोर्ट के बारे में मैं थोड़ा सा प्रकाश डालूं। ये लेटिन भाषा के रिपोर्टेयर शब्द से बना है दोस्तों, जिसका अर्थ होता है वापस ले जाना। वापस ले जाने से क्या तात्पर्य है दोस्तों, मानो कि ऐसी कोई घटना घटित हो गई जिसको देखने वाले ने आप तक उसको पहुंचाया है, किसी गतिविधि या घटना का वर्णन व्यक्ति के पास ले जाके। जैसे अभी किसी गांव में बाढ़ आ गई, आप नहीं थे, किसी और व्यक्ति ने देखा तो उसने आपको आंखों देखा हाल तथ्यात्मक रूप से बाढ़ का वर्णन किया, लिख कर किया हो या बोल के मौखिक किया हो, तो ये एक रिपोर्ट हो गई। आजकल प्रचलन में रिपोर्ट काफ़ी चल रही है, क्योंकि जब भी बड़े अधिकारी अपने से छोटों से रिपोर्ट ही मांगते हैं दोस्तों। तो ये रिपोर्ट किसी के द्वारा देख या सुनी गई घटना का विवरण है। ये जनरली घटना घटित हो चुकी होती है तो पास्ट टेंस में अधिकतर लिखी जाती है। ये जो एन इवेंट वाली तो मोस्टली पास्ट में लिखी जाएगी दोस्तों। इसलिए इसे आंखों देखी सुनी गई घटना का या गतिविधि के अतिरिक्त जो आंखों से देखा है सुना है उसी का वर्णन करोगे और, और इसमें विषय नहीं आते दोस्तों। अब अच्छी रिपोर्ट की क्या विशेषताएं हैं? रिपोर्ट का संक्षिप्त में होना आवश्यक है। रिपोर्ट बिल्कुल स्पष्ट होनी चाहिए। रिपोर्ट तथ्यों तथा प्रामाणिकता पर आधारित होनी चाहिए। झूठी रिपोर्ट आप न पेपर में छपवा सकते हो किसी भी तथ्यात्मक बिना आंकड़ों के, न न्यूज वाले उसको देंगे न छापेंगे। संबंधित घटना या गतिविधि से संबंधित सभी पहलुओं का सत्यपूर्ण विवरण होना चाहिए। सत्यता पर आधारित हो सारे तथ्य और पूर्ण विवरण होने चाहिए। रिपोर्ट की भाषा सरल हो ताकि आसानी से जिसको आप समझाना चाह रहे हो, जैसे आप लिख रहे हो अपने पाठकों के लिए, तो वो समझ जाए आराम से। स्पष्ट होनी चाहिए, प्रभावशाली होनी चाहिए, हर कोई उसे पढ़े, चाहे आपकी रिपोर्ट मैगजीन में हो, चाहे न्यूज़पेपर में हो, चाहे ऑनलाइन हो। रिपोर्ट का लेखन ऐसा होता है कि इसे प्राप्त करने वाला आसानी से जल्दी से समझ जाए।
रिपोर्ट का शीर्षक व भाषा शैली ऐसी होनी चाहिए जो ध्यान आकर्षित करे, यानी रिपोर्ट अगर लिखी गई है तो उसे हर कोई पढ़ने का मन करे। अब रिपोर्ट के प्रकार में दो प्रकार की आपके सिलेबस में, वैसे कई प्रकार की होती है। रिपोर्ट एंड इवेंट, किसी भी मान लो आपके फंक्शन हुआ, प्रदर्शनी लगी या कुछ भी हुआ तो उस पर, और report on a factual description या फिर वास्तविक वर्णन पर। अब दोस्तों नेक्स्ट पेज में रिपोर्ट का, अब इसको लिखने का तरीका मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। ये तो मैंने रिपोर्ट से संबंधित जानकारी दी, भाई ये लेटिन भाषा के रिपोर्टेयर से बना है। मान लो आपने कोई घटना नहीं देखी, आपको कोई लिख के उस घटना का वर्णन समझा रहा है, तो इसका तात्पर्य है वापस ले जाना, यानी किसी की जानकारी तक आपको वो लेके गया है लिखित में या मौखिक। अब इसको लिखने का तरीका क्या होता है, इसको ऊपर नीचे दोनों तरीके से आपको समझाना है। सबसे पहले रिपोर्ट का शीर्षक पेज के बीचों बीच कैपिटल अक्षरों में लिखें। देखो मैंने नीचे दो फॉर्मेट बनाया, एक हिंदी का एक इंग्लिश का। रिपोर्ट का शीर्षक यहाँ लिखेंगे, नीचे भी समझाओ आप। और शीर्षक को जैसे अभी मान लो हेवी रेंस की आज मैं एक आपको रिपोर्ट पढ़ाऊंगा, तो हेवी रेंस ये शीर्षक हो गया, भारी वर्षा, लाइफ डिस्टर्ब्ड, लोगों का जीवन डिस्टर्ब्ड हो गया इससे दोस्तों। तो ये शीर्षक हो गया, बीचों बीच दोनों तरफ बरोबर जगह छूटनी चाहिए इसमें। शीर्षक के नीचे जो आपने शीर्षक डाला है कॉपी की लाइन के बीचों बीच, उसके नीचे कोष्टक में लिखने वाले व्यक्ति का नाम लिखें। लेकिन नाम कैसे लिखोगे, पहले उससे पहले बाय लगाओ कि बाय किसने तैयार की है। नाम के बाद कोमा या डैश लगाकर उसका पद या स्थिति लिखें। फिर ना लिखने वाले का नाम लिखने के बाद या तो उसका पद बताओ आप, या उसकी स्थिति बताओ कि क्या स्थिति है, समाज में कौन सी लोकेशन पे वो स्टैंड करता है। अब इससे आगे रिपोर्ट में अपन को क्या करना है कि जिस स्थान से अपन रिपोर्ट कर रहे हैं उस स्थान का नाम लिखना है। यानी जो स्थान जैसे बारिश जहाँ हुई है, कोटला या रामगढ़ या बस्सी, उस स्थान का नाम आ जाएगा दोस्तों। नाम के बाद फिर कोमा लगेगा और कोमा लगाने के बाद उस दिन की दिनांक लिखोगे जिस दिन आप रिपोर्ट तैयार कर रहे हो। और दिनांक के बाद सिंपली एक डैश लगाकर अपन तथ्यात्मक रूप से रिपोर्ट को चालू कर देंगे, यानी उसका वर्णन चालू कर देंगे। अब इसमें एक विशेष बात यह है कि रिपोर्ट को जो अंत में अपन ख़त्म करेंगे एक सार या अनुशंसा के वाले सेंटेंस से ख़त्म करेंगे लास्ट में। अब दोस्तों इसमें मैं आपको बताना चाहता हूँ, मैंने इसमें नीचे दो छोटे-छोटे फॉर्मेट बनाए हैं, इन फॉर्मेटों को आप समझो कि इन फॉर्मेटों में मैंने हिंदी वाले फॉर्मेट में बताया कि सबसे पहले रिपोर्ट का शीर्षक आएगा, फिर लिखने वाले का नाम मैंने लिख रखा है, फिर पद या स्थिति। नाम कैसे हो गया, जैसे लिखने वाले का नाम कैसे लिखोगे, बाय अंकित शर्मा, और उसका पद हो गया स्टाफ रिपोर्टर। कोई ज़रूरी नहीं है स्टाफ रिपोर्टर द्वारा रिपोर्ट तैयार की जा रही है, ट्वेल्थ का विद्यार्थी भी कर सकता है। तो by Sanjana Sharma, student of twelfth arts, ये उसकी पद या स्थिति हो गई। फिर रिपोर्ट लिखने का पता क्या है, जैसे मान लो सांगानेर की घटना है, सांगानेर और तारीख जैसे सात जुलाई को बाढ़ आई है, जो भी है। इसी चीज़ को मैंने इंग्लिश में भी शो किया है कि हेवी रेन्स, भारी वर्षा, लाइफ डिस्टर्ब, जीवन बाधित हुआ। ये रिपोर्ट तैयार की गई है बाय अंकित शर्मा के द्वारा, डेस्क लगाया गया, एक एक चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा। अच्छा, जो रिपोर्ट का आप शीर्षक लिख रहे हो कैपिटल अक्षरों में आना चाहिए। ये जो शीर्षक है देखो, हेवी रेन्स पूरे कैपिटल है, लाइफ डिस्टर्ब ये शीर्षक है पूरा, ये कैपिटल अक्षरों में है ऊपर की लाइन। अब बाय लगाकर लिखने वाले का नाम अंकित शर्मा आ गया और इसमें आप देख रहे हो कि इसकी पद है स्टाफ रिपोर्टर है जो ये रिपोर्ट दे रहा है। फिर मैंने क्या किया कि स्थान लिखा है कोटला, जहाँ बरसात हुई है। फिर कोमा लगाया है, कोमा लगाना जरूरी है, आपको सीखना है, मैं बाकायदा बता रहा हूँ एक एक चीज़ आपको। सात नंबर का मैटर है, बड़ा इंपॉर्टेंट मैटर है, सात नंबर बहुत होते हैं, एक एक दो दो नंबर के लिए वर्क किया जाता है इंटेलिजेंट बच्चों के द्वारा। फिर तारीख आ गई है, फिर डेस्क लगाया मैंने, देखो इसको पकड़ो, समझो, समझने का प्रयास करो और इसको लर्न भी करो। फिर मैंने रिपोर्ट की स्टार्टिंग की है, simply at about six P M there was, अब जो भी रिपोर्ट है वो मैं आपको रिपोर्ट में पढ़ाऊँगा। ये मैंने रिपोर्ट होती क्या है इस लेक्चर में, रिपोर्ट होती क्या है और रिपोर्ट कैसे लिखी जाती है वो सब बताया दोस्तों। अब मेरे आज के इस ऑडियो एक लेक्चर और डालूंगा मैं आज ही, जिसमें आपको एक रिपोर्ट तैयार करके बताता हूँ। प्लीज़ इस ऑडियो को तो आप जितनी बार सुनो, इसको मैं दो, दो दिन तक डालूंगा ताकि आसानी से आप इसको समझो। कोई बच्चा आज रह गया है तो कल तक समझ ले, कल कोई देखेगा तो। Okay, go ahead, best of luck.